Hello and welcome to my channel Apna insurance Wala. Hello friends, आज मैं आपको LIC के नए प्लान बीमा ज्योति table number 860 के बारे में जानकारी दूंगी, जो 22 फरवरी 2021 को लॉन्च होने जा रही है। इस प्लान को हमने बहुत ही आसान शब्दों में एग्जाम्पल के साथ समझाया है, तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें। तो फ्रेंड्स, इस वीडियो को एंड तक जरूर देखें और लाइक शेयर कमेंट करना ना भूलें। और अगर आप इस चैनल में नए हैं तो हमारे चैनल में आपको LIC और इंश्योरेंस से रिलेटेड सारी इंफॉर्मेशन मिलेगी। प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। फ्रेंड्स, LIC का ये प्लान गारंटेड एडिशन वाला प्लान है। LIC के ज़्यादातर प्लान में बोनस फिक्स नहीं होता है। इस प्लान में मिनिमम गारंटेड बोनस फिक्स है। LIC का ये plan limited premium payment plan है, मतलब आपको पूरे टर्म किश्त नहीं जमा करनी है, टर्म से पाँच साल कम ही किश्त देनी है। जैसे कि अगर आपका टर्म 20 साल का है तो किश्त पाँच साल कम देनी है, मतलब सिर्फ 15 साल ही आपको किश्त भरनी होगी। इस प्लान में मिनिमम एज 90 डेज है और मैक्सिमम एज 60 ईयर्स है। फ्रेंड्स, इस प्लान को हम 90 साल के बच्चे से लेकर 60 साल तक के किसी भी व्यक्ति को दे सकते हैं। पॉलिसी टर्म 15 से 20 साल तक है। आप इसमें 15 साल से 20 साल तक का टर्म ले सकते हैं, मतलब आप 15 साल, 16 साल, 17 साल इस तरीके से 20 साल तक कोई भी टर्म नहीं चुन सकते हैं। 20 साल के टर्म का मतलब है आपका बीमा 20 साल तक है। इस प्लान में minimum sum assured one lakh rupees का है और मैक्सिमम सम एश्योर्ड की कोई लिमिट नहीं है, मतलब आपको कम से कम 1 लाख का और ज़्यादा से ज़्यादा कितना भी बीमा आप ले सकते हैं, इसकी कोई लिमिट नहीं है। सम एश्योर्ड का मतलब ये नहीं है कि आप उतना ही पैसा जमा करना है, इसका मतलब है कि आपको उतने का बीमा है। अगर आपका सम एश्योर्ड 5 लाख रुपीस का है तो आपको किस्त चाहे 1 साल, 2 साल या 3 साल ही भरी हो, लेकिन अगर कोई मिसहैपनिंग हो जाती है तो परिवार को पूरा 5 लाख रुपए मिल जाता है। इस प्लान में मिनिमम मैच्योरिटी एज 18 इयर्स है और मैक्सिमम मैच्योरिटी एज 75 इयर्स है। LIC के इस प्लान में आपको मैच्योरिटी कम से कम 18 इयर्स में मिलती है और मैक्सिमम 75 इयर्स के व्यक्ति को मिलती है। अगर आपका बच्चा 1 साल का है तो उसका आप 20 साल का टर्म दे सकते हैं, बल्कि 15 साल का टर्म आप उसे नहीं दे सकते हैं, क्योंकि 15 प्लस 1 अगर मैच्योरिटी होती है तो 16 साल में मैच्योरिटी पॉसिबल नहीं है, क्योंकि मिनिमम मैच्योरिटी एज 18 इयर्स जरूरी है। बिल्कुल इसी तरीके से अगर 58 इयर्स का कोई व्यक्ति है तो आप उसे 15 साल का टर्म दे सकते हैं, मगर 20 साल का टर्म नहीं दे सकते हैं, क्योंकि यहाँ पे मैक्सिमम मैच्योरिटी एज 75 इयर्स है।
आइए इस प्लान को एक एग्जाम्पल से समझते हैं। ये है मिस्टर राजेश, इनकी उम्र है 20 साल। ये हर दिन 225 रुपीज़ की बचत करते हैं, वो भी 15 साल तक। तो मिस्टर राजेश को 15 प्लस 5 यानी 20 इयर्स के बाद 20 लाख रुपीज़ मिलेंगे। यहाँ पर मिस्टर राजेश का बीमा 20 साल तक और सम एश्योर्ड 10 लाख रुपीस का होगा, जिसमें गारंटीड बोनस 10 लाख रुपीस जुड़ जाएगा। पॉलिसी टर्म के दौरान मिस्टर राजेश के ना होने पर परिवार को 10 लाख रुपीस या उससे भी कुछ ज़्यादा रुपए मिल जाएंगे, भले ही मिस्टर राजेश ने एक या दो किश्त जमा करी हो। आप इस पॉलिसी पर दो साल के बाद लोन ले सकते हैं या इसे सरेंडर भी करा सकते हैं। सरेंडर का मतलब होता है कि आप पॉलिसी को बंद करा रहे हैं। वैसे सरेंडर में ग्राहक का हमेशा नुकसान होता है, तो हम तो ये कहते हैं कि आप सरेंडर कभी मत कराइएगा। LIC की ये पॉलिसी अगर कभी लैप्स हो जाती है तो आप पाँच साल के अंदर फिर से चला सकते हैं। फिर से ये पॉलिसी को चलाने के लिए कुछ डॉक्यूमेंट और पुराने कुछ किश्त में प्लस एडिशन अमाउंट जुड़ आपको जुड़ के देना पड़ता है और आपकी पॉलिसी रिवाइव हो जाती है। मंथली मोड में किश्त जमा करने पर 15 साल का ग्रेस पीरियड मिलता है, मतलब पॉलिसी की डेट पर अगर आप पैसा जमा नहीं कर पाते हैं तो 15 दिन के अंदर आप किश्त जमा कर सकते हैं और एडिशनल पैसा कोई नहीं पड़ता है। इसी तरीके से हाफ ईयरली, एनुअली, क्वार्टरली किश्त पर आपको ग्रेस पीरियड वन मंथ का मिलता है।
Thank you for watching. Please like, subscribe, share and press the bell icon.